Hello friends, welcome to my channel tech and investment. आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है मेरे चैनल पे। आज हम इस वीडियो में बात करने जा रहे हैं how to reset Godrej AC remote, या आप ये कह सकते हैं how to reset any AC remote. जी हाँ फ्रेंड्स, कभी-कभी हम लोगों को ac remote में फंक्शन अगर ठीक से वर्क नहीं करता है तो हमें reset करने का ज़रूरत पड़ता है। तो इस वीडियो में हम यही बात करेंगे कि आप अपने ac remote को कैसे reset कर सकते हैं। जी हाँ फ्रेंड्स, ये जो आप remote देख रहे हैं ये godrej ac real ton 5 star 2024 का मॉडल है। आ, उसके साथ आपको ये इस तरह के remote देखने को मिला, आ, मिलेगा और गोदरेज के लगभग काफ़ी सारे ac में इसी तरह के remote हैं। अगर आपके पास godrej ac का remote है या किसी और ब्रांड का भी remote है और अगर आपका ac का remote ठीक से वर्क नहीं कर रहा है या कोई फंक्शन ठीक से वर्क नहीं कर रहा है तो आपको reset करना चाहिए अपने remote को। जी हाँ फ्रेंड्स, वो किस तरह से करेंगे इसके बारे में इस वीडियो में बात करेंगे। तो फ्रेंड्स, जैसे कि आप ये देख पा रहे हैं ये ac का remote है, इसको हमें reset करना है। जैसे मान लीजिए यहाँ पे क्लॉक है 244, जैसे कि आप ये देख पा रहे हैं। अब reset करने के बाद सारा फंक्शन जो है वो ज़ीरो हो जाएगा। जी हाँ फ्रेंड्स, ये इसलिए हमने बता रहे हैं कि ताकि आपको समझ में आए कि हाँ remote जो है ac का remote reset हो गया है। अब जैसे ये मान लीजिए टाइमर ऑन है, टाइमर ऑफ है, कुछ आपने टाइम लगा दिया है क्लॉक में 244 या 242, मतलब हम आपको बस ये दिखा रहे हैं कि ये सब जो है reset हो जाएगा, कुछ भी नहीं रहेगा। जी हाँ फ्रेंड्स, उसके लिए आपको करना क्या है, बस आपके ac के remote के बैक पोर्शन में जाना है और जहाँ भी आपका remote है, जी हाँ फ्रेंड्स, remote, remote का बैटरी है उसको आपको एक बार निकाल देना है। जी हाँ फ्रेंड्स, ये निकाल देना है इस तरह से। कोई सा भी ac का remote हो, आपको इसी तरह से अपने ac के remote को reset करना है। तो फ्रेंड्स, आपको ac के remote के बैटरी को 5 सेकंड तक या 10 सेकंड तक आपको निकाल के ही रखना है, लगाना नहीं है, ताकि अच्छे से reset हो सके। तो फ्रेंड्स, उसके बाद हमने फिर ये बैटरी लगा दिया। कोई भी प्रॉब्लम हो फ्रेंड्स, आप अपने ac के remote को, बैटरी को आप एक बार आ, बाहर निकाल के आप फिर से इंसर्ट कर दीजिए। और अगर ठीक से वर्क नहीं कर रहा है तो आप बैटरी को भी चेक कर सकते हैं। तो फ्रेंड, जैसे कि आप ये देख पा रहे हैं यहाँ पे सब कुछ ज़ीरो हो गया है। तो देख पा रहे हैं ये क्लॉक है, ये ज़ीरो है, जैसे कि आप ये देख पा रहे हैं। आ, कोई टाइमर नहीं है, कोई टाइमर ऑन नहीं है, यहाँ पे ऑटो मोड हो गया है। ये फ्रेंड्स आप देख पा रहे हैं।
तो इस तरह से फ्रेंड्स आप अपने ac के remote को reset कर सकते हैं और जो भी प्रॉब्लम आ रहा था आपके ac के remote में उससे आप छुटकारा पा सकते हैं फ्रेंड्स। तो फ्रेंड्स चलिए अब क्लॉक फिर से हमें सेट करना पड़ेगा। क्लॉक सेट करने के लिए आपको यहाँ पे क्लॉक के बटन को प्रेस करना है, यहाँ पे ब्लिंक करने लगेगा। ब्लिंक करने के बाद जितना भी टाइम हो रहा है उसको आप अभी मान लीजिए साढ़े दस बज रहा है, तो यहाँ से आप ए एम पी एम भी कर सकते हैं, जैसा कि आप ये देख पा रहे हैं अभी ये सेट हो रहा है। इस तरह से फिर से आपको क्लॉक को सेट करना पड़ेगा। तो फ्रेंड जैसा कि आप ये देख पा रहे हैं ये अभी दस तीस हो रहा है, तो ऐसे हमें क्लॉक सेट कर दीजिए। जो भी और फंक्शन था आपको फिर से सेट करना पड़ेगा। तो फ्रेंड जैसे कि आप ये देख पा रहे हैं अभी क्लॉक सेट हो गया है, आप देख पा रहे हैं दस पैंतीस ए एम। तो इस तरह से आप reset करने के बाद अपने ac के remote को क्लॉक वगैरह फिर से सेट कर सकते हैं। I hope friends आपको ये वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगा होगा। इन्फॉर्मेटिव लगा हो तो please tech and investment channel को सब्सक्राइब जरूर करिएगा, लाइक शेयर जरूर करिएगा। ओके फ्रेंड्स, नेक्स्ट वीडियो, तब तक के लिए बाय बाय।